देखो हमारे सिलेबस में लिखा है RBI के कार्य, पर हमें पूरा समझ ले रहे हैं RBI है क्या, क्या कैसा है। तो क्या हुआ था, दुनिया की सबसे पहली महामंदी आई थी उन्नीस सौ स्टार्ट है ना, उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस में दुनिया में, तबीयत सही है अब, उन्नीस सौ अट्ठाईस उनतीस में दुनिया की पहली महामंदी आई थी। क्यों आई थी? क्योंकि पहले ये माना जाता था कि कोई भी आपूर्ति, आपूर्ति का मतलब है सप्लाई, अपनी डिमांड खुद जनरेट कर लेती है। तो जो क्लासिकल Economy, हाँ,
एक बार थोड़ा मंदी बता दीजिए।
मंदी, मंदी के मतलब है लगातार अगर दो तिमाही तक जीडीपी गिर जाए, मतलब पिछला प्रोडक्शन जितना होता था अगर पहली तिमाही तक आ गया तो उसे बोलते हैं रिसेशन। मतलब इंग्लिश में अलग अलग वर्ड है, हिंदी में एक ही वर्ड है, प्रोडक्शन गिर जाना। पिछले साल जितना, सीधे सीधे जितना प्रोडक्शन पिछले साल हुआ था उसकी कंपैरिजन में इस साल कम होना ग्रोथ का, वो कहलाता मंदी। देखो अभी प्रीलिम्स की क्लास में उसमें तीन चार चीज़ें, क्या प्री में थोड़ी टेक्निकल चीज़ें हो जाएंगी, अभी प्री में भी बैठना ना तो उसमें एक टेक्निकल चीज़ें पढ़ा दें। मंदी का मतलब है मार्केट में किसी पास पैसा नहीं है।
नहीं सर, मेरा पूछने का मतलब मंदी आती किस वजह से?
अच्छा, मंदी आती किस वजह से? मंदी आने के कई कारण हो सकते हैं, इसमें जैसे बता रहे वही बता रहे। पहले ये माना जाता था एक Economy चलती थी जिसे बोलते हैं क्लासिकल Economy. क्लासिकल मतलब शुरुआत से, जिसके जनक थे एडम स्मिथ, जिन्हें फादर ऑफ Economy भी कहा जाता है। तो शुरुआत में जो पहले अर्थशास्त्री थे जैसे कि एडम स्मिथ, उनकी Economy या उनकी सोच को बोलते हैं क्लासिकल Economy. ठीक है, कल क्यों नहीं आए दीपक?
अलार्म बजाई।
अलार्म से ही उठते हो, पूरी जिंदगी अलार्म पे टिकी है, अगर पेपर तभी दे पाओगे जब अलार्म बजेगा। अब देख रहे हैं पीएससी का पेपर आठ बजे से होता है, कैसे दे पाओगे? समस्या तुम्हारे लिए तो बहुत। आईएएस मेंस का पेपर जनवरी में, तब तो और ठंड पड़ेगी, उठ ही नहीं पाओगे। पता चला प्री निकाला मेंस में बोले उठ नहीं पाए साहब। मतलब स्टूडेंट्स के लिए थोड़ी पाँच बजे क्लास थोड़ी है, क्लास तो आठ बजे है, साढ़े सात पे भी उठो तो चले जाओ। तो पहले की जो Economy थी अर्थशास्त्री उसे बोलते क्लासिकल। उसमें जैसे कि एडम स्मिथ ये ये कहते थे कि आप चाहे जितनी सप्लाई कर लो, चाहे जितना फैक्ट्री में माल बना लो, वो अपने आप बिक जाएगा। मतलब सप्लाई अपने लिए खुद डिमांड क्रिएट कर लेगी। जैसे उन्होंने कहा अभी तुम मान लो दस हजार जोड़ी कपड़े बना रहे हो तो डिमांड दस हजार जोड़ी कपड़े की रहेगी और बिक जाएगी। अगर तुम अपने फैक्ट्री में बीस हजार जोड़ी कपड़े बनाओगे तो डिमांड बीस हजार जोड़ी की बन जाएगी। तो एडम स्मिथ जैसे पुराने अर्थशास्त्रियों का ये मानना था कि दुनिया में कभी भी मंदी नहीं आ सकती, क्योंकि आप चाहे जितना माल बना लो वो सब बिक जाएगा, माल कम ही पड़ जाएगा। इसको कहते हैं क्लासिकल Economy.
ये समझ में आया पहले के लोग क्या सोचते थे? चाहे तुम जितना सप्लाई कर लो वो बिक जाएगा, क्योंकि हर सप्लाई अपनी खुद डिमांड बना लेती है। लेकिन 1928-29 में मंदी आ गई। इसका कारण क्या है? इसका कारण है 1914 से 1918 में होने वाला युद्ध। इसका मतलब सरकार का जितना भी पैसा होगा, देखो अभी क्या सरकार के पास जितना पैसा आता है सैलरी देती है कि नहीं, मतलब लोगों के पास पैसा पहुंच जाता है। इसके बाद सरकार न कितनी खरीदारी करती है, सरकारी बिल्डिंग बनती है, सरकारी स्कूल्स बनते हैं, सरकारी फर्नीचर, सरकारी रजिस्टर्स, सरकार ने पता चला सभी छात्रों को एक एक लैपटॉप दे दिया, तो सरकार कितना खर्चा करती है, तो लोगों के पास पैसा पहुंच जाता है। इसके बाद जो प्राइवेट सेक्टर है वो इन्वेस्ट करता है। वो क्यों इन्वेस्ट करता है? जैसे सरकारी, जैसे सरकार ने कहा अब घर घर पाइपलाइन के थ्रू गैस पहुंचाई जाएगी, अब घर घर पाइपलाइन डलने लगी है, तो कोई ना कोई तो प्राइवेट एजेंसी इसमें काम करेगी ना, कि इसका स्कोप है। और जैसे सरकार ने कहा सोलर एनर्जी को बढ़ाना है, तो प्राइवेट कंपनी वाले सोलर प्लेट बेचने लगेंगे। तो सरकार की क्या पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग प्राइवेट वाले काम करते हैं। समझ में आ गया? अब प्रॉब्लम आती है कि जब तक सरकार खर्चा करेगी ज्यादातर, तब तक कभी मंदी नहीं आ सकती, क्योंकि अगर मंदी आएगी कैसे जब लोगों के पास पैसा ना हो? ऐसा कैसे हो? क्योंकि सरकार खुद पैसा बांट रही है ना हर साल, कैसे पैसा नहीं होगा जब सबको सैलरी, सबको स्कॉलरशिप, सबको पेंशन, तो पैसा कैसे नहीं आएगा? लेकिन 1914-18 में जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ तो सरकार ने पैसा जनता को दिया होगा कि सरकार ने पैसा युद्ध में लगाया होगा? मतलब जो पैसा जनता के पास जाना चाहिए था उससे गोला बारूद बन रहा। आगे समझ में? तो अमीर केवल वही हो रही होंगी जो गोला बारूद बनाने वाली कंपनियां होंगी, अगर होंगी उस समय, अदरवाइज सरकारी फैक्ट्रियों में बन रहा होगा। तो इसका मतलब जो पैसा देश के कल्याण और विकास में लगना था वो पूरा युद्ध में लग गया। जैसे हमने रूस से अगर कोई मिसाइल खरीद ली, जैसे हमने राफेल विमान खरीद लिए कई हजार करोड़ों के, तो अगर नहीं खरीदते तो वो कई हजार करोड़ डेवलपमेंट में लग जाते, कहीं ना कहीं रोड बन जाती, कहीं ना कहीं स्कूल बन जाते, तो वो लोगों के पास ही पैसा पहुंचता ना। हमने अगर ये पैसा हम रोड बनाते तो ठेकेदार को मिलता, जितनी लेबर लगी होती उनको मिलता, रोड बनती तो किनारों पे दुकानें लग जाती, होता कि नहीं? पर हमने खरीद लिया राफेल, तो ये पैसा कहाँ चला गया? फ्रांस। आगे समझ? तो प्रथम विश्व युद्ध में जो पैसा जनता की भलाई में लगना था वो युद्ध में लग रहा है। मतलब लोगों के पास पैसा जाना शुरू या खत्म, प्रथम विश्व युद्ध में बंद हो जाएगा ना। इसलिए अगर भारत पाकिस्तान युद्ध होता है तो नुकसान दोनों को है कि युद्ध होगा तो हमारा पैसा जो जनता के लिए लगना चाहिए वो कहाँ चला जाएगा? युद्ध में। तो सब्सिडी कम हो जाएगी, एजुकेशन में खर्चा कम हो जाएगा, स्वास्थ्य पे खर्चा कम हो जाएगा, सब जगह से कटौती होगी। इसलिए तो कहते हैं लड़ाई किसी चीज़ का सॉल्यूशन होता ही नहीं। तो प्रथम विश्व युद्ध में मंदी आने का कारण समझ में आ रहा है? धुआं लग रहा है, एक मिनट, होने वाला है।
चलो, तो प्रथम विश्व युद्ध जब हुआ 1914 से 1918 पे, तो धीरे धीरे मंदी के लक्षण आने लगे और 10 सालों तक मंदी आ ही गई। तो जो 1918 प्रथम विश्व युद्ध में लगा कि मंदी आने वाली है, आते आते कब तक आ गई? 1928-29 तक मंदी आ गई। तो उस समय मंदी आने का सबसे बड़ा कारण था प्रथम विश्व युद्ध के बाद की शुरू होने वाली कठिनाइयां। तो मंदी, सरकार का पैसा जनता तक ना पहुंचना या जनता पर पैसे ना आना, डिमांड ना आना। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम चाइना से मोबाइल खरीदते हैं, पूरी दुनिया अगर चाइना से व्यापार खरीदना करना बंद कर दे, चाइना में आज मंदी आ जाएगी। अगर आज पूरी दुनिया सोच ले कि चीन से कुछ नहीं खरीदना, तो आज के आज चाइना में मंदी, कि चाइना की जितनी इंडस्ट्री वो ठप, इंडस्ट्रियल ठप हो जाएंगी, लोगों के पास पैसा नहीं आएगा, मंदी। तो चाइना में तो एक दिन में मंदी आ सकती है। आज दुनिया डिसाइड कर ले चाइना से माल नहीं खरीदना, लेकिन पर ऐसा होता नहीं है। तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद ऐसी कठिनाइयां हुई कि आ गई दुनिया की आज तक की सबसे बड़ी महामंदी 1928-1929 पे। इस पे अंबेडकर जी ने एक बुक लिखी, problem of rupee, its origin and its solution. तो 1914-18 जब मंदी आई तो हमने रोकने की कोशिश भी की। हमने 1921 में एक बड़ा बैंक भी बनाया, bank of Madras, bank of Bengal और बैंक ऑफ बम्बई, तीन बड़े बड़े बैंक मिला भी दिए कि बैंक डूबे नहीं, और एक बना दिया इंपीरियल बैंक, जिसको तुम आज कहते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। नाम सुना है ना? भारत का सबसे बड़ा बैंक कौन सा है? State bank of India. इसको पहले कहते थे इंपीरियल, और इंपीरियल बना 1921 में। तीन बड़े बड़े बैंक मिलाया, bank of Bengal, bank of Madras और बैंक ऑफ बम्बई। तो बंगाल का सबसे बड़ा बैंक, मद्रास का सबसे बड़ा बैंक और बम्बई का, सबको मिला के एक कर दिया, क्योंकि मंदी आ गई थी। और मंदी से केवल बड़ा बैंक बच सकता है। जो बड़े लोग हैं उन्हें 10-20 लाख का, जैसे अंबानी, अंबानी को आज 100 करोड़ का घाटा हो जाए, उसे कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं। एक गरीब आदमी को 1 लाख का ही घाटा हो जाए, डूब जाएगा। तो बड़े बैंक मंदी से बच सकते हैं। तो जब ये मंदी आने लगी तो हमने एक बड़ा बैंक भी बनाया, इंपीरियल, फिर भी मंदी आ गई। तो अंबेडकर जी ने एक बुक लिखी थी, प्रॉब्लम ऑफ रुपी, मतलब रुपए की समस्या क्या है, इट्स ओरिजिन, मतलब ये समस्या आई कैसे और इसका सॉल्यूशन क्या है। अंबेडकर जी ने किताब लिखी। तो अंबेडकर जी ने किताब लिखी problem of the rupee, its origin and its solution. इस किताब पर एक, इस किताब पर बनी हिल्टन एंड यंग कमीशन। तो अंबेडकर जी ने अपनी किताब में कुछ सजेशंस दिए, सुझाव दिए। इन सुझावों पर एक कमेटी बनाई इंग्लैंड वालों ने, हिल्टन यंग कमीशन, जिसे रॉयल कमीशन भी कहते हैं। और इस कमीशन ने एक सुझाव दिया। इन्होंने बोला अगर मंदी से बचना है तो बैंकों पर नजर रखने के लिए एक संस्था बननी चाहिए। और उस समय RBI एक्ट पारित किया गया 1934 में, और इस एक्ट के तहत 1935 में बैंकिंग सिस्टम पर नजर रखने के लिए एक संस्था बना दी जिसका नाम है RBI.
तो समझ में आया बात कहां से आई? बात आई है यहां से। प्रथम विश्व युद्ध हुआ, मंदी आ गई। जबकि पहले के अर्थशास्त्री क्या कहते थे, 1928 से पहले यही माना जाता था कि मंदी कभी नहीं आ सकती, पर आ गई। जब मंदी आई तो अंबेडकर जी ने एक बुक लिखी, problem of the rupee, its origin and the solution. इस पर एक कमेटी बनी, हिल्टन एंड यंग कमीशन। उस कमीशन की सिफारिश पर हमने एक एक्ट पारित किया लंदन में, RBI एक्ट 1934, और इस एक्ट के अकॉर्डिंग एक संस्था बनी जिसका नाम है RBI. तो ये है RBI के बनने की कहानी। RBI में एक सेंट्रल बोर्ड होता है, केंद्रीय बोर्ड होता है, यही पूरे डिसीजन लेती है। इसमें देखिए कौन कौन, इसके नीचे चार क्षेत्रीय बोर्ड होते हैं, रीजनल बोर्ड, एक उत्तरी बोर्ड, एक दक्षिणी बोर्ड, एक पूर्वी बोर्ड और एक पश्चिमी। तो सबसे ऊपर होता है सेंट्रल बोर्ड, जो भी RBI के डिसीजन लेना होता है वो कौन लेता है? सेंट्रल बोर्ड, केंद्रीय बोर्ड। उसके नीचे कौन लेता है? क्षेत्रीय बोर्ड। इसके बाद इसकी समिति होती है, दो कमेटीज होती हैं और कई सारी उप समितियां होती हैं। तो RBI का काम करने का तरीका है, एक सेंट्रल बोर्ड होता है जो पूरे डिसीजन लेता है, चार क्षेत्रीय बोर्ड होते हैं, कुछ कमेटीज होती है, कुछ सब कमेटीज होती है। इसके अलावा कानूनी ढांचे में, कानूनी ढांचे में RBI किस एक्ट के थ्रू काम करेगा, RBI दूसरे बैंकों में किस एक्ट के थ्रू नजर रखेगा, RBI जितने भी कार्य हैं वो किस एक्ट के थ्रू करेगा, और जितनी सारी संस्थाएं हैं उन पर कौन-कौन से एक्ट बनाए गए, इसे बोलते हैं कानूनी ढांचा। तो हम देखेंगे कि RBI खुद किस कानून के तहत चलता है। जैसे हमारा देश संविधान के तहत चलता है, ऐसे RBI का भी कोई संविधान होगा। जैसे RBI, उसे बोलते हैं RBI एक्ट 1934। RBI को कुछ भी करना है वो किसके अकॉर्डिंग करेगा? RBI एक्ट 1934। उसके अलावा वो कुछ नहीं कर सकता, जो उसमें लिखा है बस वही। लेकिन RBI बैंकों पे भी नजर रखेगा, उसके लिए एक अलग एक्ट है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। फिर RBI के काम है बहुत सारे, जैसे नोट छापना, विदेशी मुद्रा पर नजर रखना भी देखेंगे। तो उन सब के लिए एक कानून बना है कि कैसे नोट छापेगी उसका एक कानून है, कैसे विदेशी मुद्रा पर नजर रखेगी उसका एक कानून है। इसके अलावा कई सारी संस्थाएं हैं, उन पर नजर रखने के लिए अलग अलग एक्ट है। एसबीआई का अलग एक्ट है, है ना, आवास निगम का अलग एक्ट है। तो ये हमें पढ़ना है पूरी संरचना में। तो संरचना समझ में आ गया। एक केंद्रीय बोर्ड पढ़ेंगे, उसके अंदर क्षेत्रीय बोर्ड पढ़ेंगे, कुछ समिति होंगी, कुछ उप समिति होंगी और बहुत सारे कानून होंगे। चलो देखते हैं एक एक करके।
चलो ये देखो, ये है सेंट्रल बोर्ड जो पूरे डिसीजन लेता है RBI का। इस सेंट्रल बोर्ड में इसे कहते हैं, इन्हें कहते हैं ऑफिशियल डायरेक्टर, हिंदी में बोलते हैं सरकारी निदेशक। तो इसमें ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं पांच, एक होता है गवर्नर और चार होते हैं। तो सेंट्रल बोर्ड में पांच ऑफिशियल या सरकारी निदेशक होते हैं, एक गवर्नर होते हैं और चार डिप्टी गवर्नर होते हैं। जबकि गैर सरकारी निदेशक नॉन ऑफिशियल जो सरकार के द्वारा नॉमिनेट होते हैं, इसमें से दस आते हैं अलग अलग सेक्टर से, कोई किसी सेक्टर से, कोई बैंक से, दो आते हैं सरकारी अधिकारी और चार आते हैं जो लोकल बोर्ड थे ना, उत्तर पश्चिम पूर्वी दक्षिण, उनसे डायरेक्टर आते हैं। तो ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल दो तरह के डायरेक्टर होते हैं। ऑफिशियल डायरेक्टर होते हैं पांच, एक गवर्नर और चार डिप्टी। नॉन ऑफिशियल में दस आते हैं अलग अलग क्षेत्र से, हो सकता है किसी कंपनी के डायरेक्टर प्राइवेट को बुला लिए, ऐसे दस लोगों को प्राइवेट सेक्टर से बुलाते हैं, दो लोगों को सरकारी क्षेत्र से बुलाते हैं और चार होते हैं जो क्षेत्रीय बोर्ड थे उनके डायरेक्टर को बुला लेते हैं। तो दस, दो, बारह और चार सोलह होते हैं नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर। और इन सबको मिला के क्या बोलते हैं, केंद्रीय बोर्ड। तो RBI के जितने बड़े डिसीजन हैं वो केंद्रीय बोर्ड लेता है। इसमें पांच सरकारी निदेशक मतलब ऑफिशियल डायरेक्टर और सोलह गैर सरकारी नॉन ऑफिशियल निदेशक रहते हैं। पांच सरकारी में कौन कौन रहता है, एक गवर्नर, चार डिप्टी गवर्नर। गैर सरकारी में सोलह रहते हैं, दस आते हैं विभिन्न क्षेत्रों से, दो आते हैं सरकारी कर्म अधिकारी और चार आते हैं क्षेत्रीय बोर्ड के निदेशक। तो केंद्रीय बोर्ड समझ में आया कि नहीं, ये याद कर, याद हो गया। तो RBI की संरचना लिखो। तो RBI की संरचना एक तो केंद्रीय बोर्ड होगा, इसमें कोई दिक्कत है। इसके बाद इनके दो, इनके अंडर में दो कमेटी काम करती है। एक काम करती है वित्तीय पर्यवेक्षण, नाम ही समझ में आया है, जो क्या करती है, सुपरविजन। एक RBI की कमेटी होती है सुपरविजन करने के लिए, जिसका नाम है वित्तीय पर्यवेक्षण बोर्ड, जो हर पूरे बैंकिंग सिस्टम का सुपरविजन करती है। और एक बोर्ड है जो पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, मतलब पेमेंट सिस्टम चलते हैं ना, फोन पे, पेटीएम, बैंकिंग, जितने पेमेंट सिस्टम उन पे नजर रखने के लिए, और जितने निपटान होते हैं शिकायत विकायत उनके लिए। तो दो कमेटी है, एक तो फाइनेंशियल सुपरविजन के लिए है, एक पेमेंट और सेटलमेंट के लिए। तो कितनी कमेटी है, दो। उप कमेटी देखते हैं, इतनी सारी उप कमेटी है। एक लेखा परीक्षा और जोखिम प्रबंधन, एक मानव संसाधन ह्यूमन रिसोर्स, जितने लोगों को भर्ती करते होंगे तो ट्रेनिंग वेनिंग देते होंगे कि नहीं, उसके लिए सब कमेटी। बिल्डिंग बनती होंगी RBI की बहुत सारी, उनके लिए अलग कमेटी है, आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए अलग कमेटी है और स्ट्रेटजी बनाने के लिए अलग सब कमेटी है। तो वन टू थ्री फोर फाइव, पांच उप समितियां या सब कमेटी है। तो RBI में एक केंद्रीय बोर्ड होता है, केंद्रीय बोर्ड में सरकारी गैर सरकारी होते हैं उसी में। इसके अलावा चार स्थानीय बोर्ड होते हैं, तो केंद्रीय बोर्ड, चार स्थानीय बोर्ड, दो कमेटी और पांच सब कमेटी, ये मिला के पूरी RBI काम करती है। समझ में आया RBI में क्या क्या? बस इतना ही RBI में। तो RBI में सबसे बड़ा बोर्ड क्या कहलाता है, उसमें कौन कौन होता है? पांच सरकारी, पांच सरकारी में और गैर सरकारी में कितने? सोलह। कौन कौन? दस विभिन्न क्षेत्रों से, दो सरकारी और चार स्थानीय बोर्डों से। स्थानीय बोर्ड कितने हैं? चार, उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी, ठीक है। उनका डायरेक्टर इस मीटिंग में आता है। इसके अलावा दो कमेटी है। कौन कौन सी दो कमेटी है? एक तो फाइनेंशियल सुपरविजन के लिए पूरा नजर रखती है वित्त सिस्टम है ना, जितना फाइनेंस सिस्टम, और दूसरा किस चीज के लिए? पेमेंट और सेटलमेंट, भुगतान और निपटान के लिए, इनके लिए तो दो कमेटी है। पांच सब कमेटी है, एक ऑडिटिंग के लिए, एक ह्यूमन रिसोर्स के लिए, एक बिल्डिंग के लिए, एक आईटी के लिए और एक स्ट्रेटजी के लिए। पांच तो सब कमेटी है जो RBI के अंडर में काम करती है। तो ये है आपकी RBI की संरचना। तो अगर एग्जाम में आता है RBI की संरचना लिखो, तो केंद्रीय बोर्ड, स्थानीय बोर्ड, दो कमेटी और पांच सब कमेटी, ये पूरी RBI की संरचना। यहां तक कोई दिक्कत? चलो अब RBI के कानून देखते हैं। तो सबसे बड़े कानून दो हैं, एक जिसके अकॉर्डिंग RBI चलता है, उस एक्ट का नाम है भारतीय रिज़र्व बैंक 1934, और दूसरा जिसके अकॉर्डिंग बारी बाकी बैंक चलते हैं, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949। तो खुद RBI इस एक्ट से चलता है, बारी बाकी बैंकों को इस एक्ट से चलाता है। तो ये सबसे बड़े सर्वोच्च अधिनियम है। तो RBI के दो सर्वोच्च अधिनियम, एक RBI खुद चलता है और बाकी बैंकों को चलाता है। इसके अलावा RBI के कामों के अलग से एक्ट हैं। अब कार्यों को करने के लिए कौन सा एक्ट है? पहला लोक ऋण अधिनियम, सरकारी प्रति अधिनियम। तो सरकारी बॉन्ड खरीदने, बेचने और लोन की व्यवस्था देखने के लिए 1944 का एक्ट है, जो लोन पर नजर रखता है। अगला प्रतिभूति एक्सचेंज, सरकारी प्रतिभूति की जो एक्सचेंज के लिए उसके लिए एक्ट है 1956। इसके बाद करेंसी जारी करने के लिए एक्ट है 1906। भारतीय मुद्रा कौन जारी करता है? RBI, उसके लिए एक्ट है 1906। विदेशी मुद्रा पर नजर रखने के लिए दो एक्ट थे। पहले चला करता था फेमा यानी फेरा, जो बना था अभी समझा रहे, 1973। अब चलता है फेमा 1999। समझो, इसका नाम है फॉरेन एक्सचेंज, विदेशी मुद्रा विनिमय रेगुलेशन, और आज रेगुलेशन की जगह हो गया मैनेजमेंट। तो foreign exchange exchange regulation act. तो पहले क्या करता था RBI, विदेशी मुद्रा को रेगुलेट करता था। रेगुलेट का मतलब देश में कितना विदेशी मुद्रा आना चाहिए, कितना विदेशी मुद्रा यहां से जाना चाहिए, कितना हम लोग रख सकते हैं, सबकी एक लिमिट होती है। तो पहले चलता था फेरा, ये बहुत कठोर कानून होता था। अगर कोई विदेशी मुद्रा छिपाए मिल गया, क्योंकि देश में पहले डॉलर नहीं होता था, बहुत कमी होती थी, तो अगर कोई डॉलर की स्मगलिंग करते हुए या पकड़ा गया तो उसे जेल होती थी। अब इस कानून को सरल कर दिया, अब रेगुलेट करने की बजाय केवल मैनेजमेंट करते हैं। मैनेजमेंट का मतलब चाहे जितना डॉलर आए RBI मैनेज कर लेगी, चाहे जितना डॉलर जाए, जितना मतलब एक लिमिट तक, चाहे जितना जाए मैनेज कर लेगी। और अगर किसी पर डॉलर मिल जाते हैं और वो सही जवाब नहीं दे पाता तो उसको जेल नहीं होगी, उस पर केवल फाइन लगेगा। तो पहले फेरा के तहत जेल होती थी, अब फेमा के तहत केवल दंड लगता है, जुर्माना लगता है। तो विदेशी मुद्रा के लिए दो कानून, पहले चलता था फेरा और अब चलता है फेमा। समझ में आ गया? तो हर एक काम के लिए उसका और कौन से काम है, कंपनी अधिनियम। जितने बैंक है उनको कंपनियों के तहत चलाती है। पहले जितनी भी कंपनियां थी वो 1956 के एक्ट से चलती थी, अब जितनी जितनी भी कंपनियां कोई भी वो किस एक्ट से चलती है, तो जितने भी बैंक है वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट से चलते भी है, साथ में कंपनी के नियमों का भी पालन करना पड़ता है। अगला अगला एक्ट है बैंकिंग कंपनी। जब भी किसी प्राइवेट कंपनी को सरकारी बनाना होता, अधिग्रहण मतलब राष्ट्रीयकरण, तो उसके लिए कौन सा एक्ट लगता है, 1970। तो बैंकों को बैंक की तरह, बैंकों को बैंक का काम करना है, इसके लिए लगता है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, पहले पढ़ा चुके। पर बैंकों को कंपनी की जितनी नियम होते हैं वो भी पालन पालन करना पड़ता है, जिसके लिए कौन सा एक्ट चलता है, पहले 1956 चलता था, अब चलता 2013। अगर किसी प्राइवेट कंपनी को सरकारी बनाना, जिसे बोलते हैं अधिग्रहण, तो उसके लिए कौन सा एक्ट लगता है, 1970। अगला बही साक्ष्य, बैंकर्स बुक्स एविडेंस, जो बैंकों के खाते वाते हैं उनके लिए एक्ट लगता है 1891। इसके बाद बैंकिंग गोपनीयता अधिनियम, इसकी डेट नहीं डली वेबसाइट में। इसके बाद निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, मतलब कौन कौन से वो जारी करती है बॉन्ड वगैरह, उनके लिए है 1881। मतलब उसके हर सारे काम के लिए कोई ना कोई एक्ट होगा। इसके बाद स्टेट बैंक को रेगुलेट करने के लिए स्टेट बैंक एक्ट, औद्योगिक विकास बैंक को रेगुलेट करने के लिए उसका एक्ट, औद्योगिक वित्त निगम के लिए उसका एक्ट, नाबार्ड के लिए उसका एक्ट, राष्ट्रीय आवास बैंक, मतलब हर एक संस्था के लिए अलग एक्ट है। तो ये RBI के कानूनी ढांचे हैं। तो RBI की संरचना में तुम्हें केंद्रीय बोर्ड, स्थानीय बोर्ड, दो समिति और पांच सब कमेटी बतानी है, ये उसकी संरचना। RBI के कार्यों को निर्धारित करने वाली कानूनी संरचना बताओ। तो RBI की के लिए दो सर्वोच्च कानून हैं, कौन कौन से हैं?
1934 का एक्ट जिससे खुद RBI चलता है, उन्नीस सौ उनचास का एक्ट जिससे बाकी बैंक चलते हैं। इसके अलावा RBI के कामों के लिए सबके लिए अलग अलग एक्ट है। बैंकों को चलाने के लिए, ये सब बैंकों को चलाने के एक्ट है। जैसे बैंकों को कैसे चलाएंगे कंपनी एक्ट से, बैंकों सरकारी कैसे बनाएंगे 1970 के एक्ट से, बैंकों के खाते वाते चेक किस एक्ट से करेंगे इस एक्ट से, बैंकों की गोपनीयता, ये सब एक्ट है। इसके अलावा जितनी संस्थाएं सबके लिए अलग अलग एक्ट है। जैसे एलआईसी के लिए अलग, एसबीआई के लिए अलग, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इडबी के लिए अलग, हर एक संस्था के लिए RBI ने अलग अलग एक्ट बना रखे हैं। तो ये हो गया RBI के टोटल कानूनी ढांचे। सबसे बड़ी बात ये सिलेबस में नहीं है, पर हमें आना चाहिए कि सिलेबस में लिखा RBI के कार्य, तो हमें RBI का सब कुछ आना चाहिए। तो RBI की संरचना और RBI के कानूनी ढांचे समझ में आ गए। RBI खुद के लिए भी एक कानूनी ढांचा है, सभी बैंकों के लिए भी है, हर एक काम के लिए भी है, बैंकों को चलाने के लिए भी है, और अलग अलग संस्थाओं के लिए अलग अलग कानून है। ये कुल है, समझ में आ गया। अब हमें देखना है RBI के कार्य। पहला कार्य जो हम पढ़ चुके हैं, मौद्रिक नीति का निर्माण। मौद्रिक नीति का निर्माण का मतलब क्या है? आर्थिक वृद्धि को ध्यान में रखते हुए महंगाई को कंट्रोल में रखने के लिए जो जो भी करता है उसे क्या कहते हैं? मौद्रिक नीति। समझ में आ गया? ये सबसे इंपॉर्टेंट काम है। दूसरा, वित्तीय प्रणाली का नियमन, फाइनेंशियल सिस्टम, बैंकिंग सिस्टम को रेगुलेट करता है, उनके खातों की जांच करता है, उनके द्वारा दिए गए लोन की जांच करता है। बताया था बैंकिंग रेगुलेशन, पहले बैंक साख स्वीकृतिकरण योजना चलती थी, अब साख नियमन योजना चलती है। याद आ रहा है कि नहीं? पहले लोन देने से पहले RBI की परमिशन लेनी पड़ती थी, अब नहीं लेनी पड़ती, पर मॉनिटरिंग तो करता ना, साख मॉनिटरिंग। तो RBI का पहला काम है मौद्रिक नीति का निर्माण करना। दूसरा काम है कि जितना भी बैंकिंग सिस्टम उस पर नजर रखना, उसको रेगुलेट करना। अगला, विदेशी मुद्रा का प्रबंधन करना। जो भी डॉलर वॉलर आता है उसको मैनेज कौन करेगा, इसके लिए कौन से एक्ट चलते थे? पहले कौन सा चलता था? FERA, F E R A regulation कब आया था? 1973। आज कौन सा चलता है? फेमा, 1999। तो विदेशी मुद्रा का प्रबंधन वो पहले फेरा से करता था, अब विदेशी मुद्रा का प्रबंधन फेमा से करता। तो पहला काम समझ में आ गया जो हम बहुत डिटेल में पढ़ चुके हैं मौद्रिक नीति। दूसरा काम समझ में आ गया, जो भी बैंकिंग सिस्टम है, एक तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है, बैंकिंग पे कंपनी एक्ट लगता ही है, बैंकिंग खाते वातों पे भी एक्ट लगता ही है। अगला काम क्या है उसका? विदेशी मुद्रा का प्रबंधन। अगला है नोटों की छपाई। RBI एक रुपए के नोट के अलावा सब नोट छापती है। एक रुपए का नोट वित्त मंत्रालय छापता है, जिस पर साइन होते हैं वित्त सचिव के। क्या करें?
केंद्र सरकार।
वित्त मंत्रालय केंद्र सरकार में ही आता है। तो वित्त मंत्रालय छापता, केंद्र सरकार का वित्त मंत्रालय छापता है, जिसपे साइन वित्त मंत्री के नहीं होते, वित्त सचिव के होते, जो आईएएस ऑफिसर होता है उसके साइन होते हैं। तो एक रुपए के नोट छोड़कर सब नोट कौन छापती है? RBI. अब जितने नए स्टूडेंट्स है वो ये बताएं RBI कितने नोट छाप सकती है, क्या लगता है RBI कितने नोट छाप सकती है? बताओ क्या आइडिया है? मतलब जैसे देश में गरीबी है तो नोट छाप सकती है,
नहीं सर, उसके एवज में सोना या कुछ रखना पड़ेगा।
एक सौ एक सौ पचासी करोड़ का सोना दो सौ करोड़ की विदेशी फिर से बोलियाँ होंगी तभी।
कितने नोट छाप सकता?
मुझे नहीं पता इतना होना चाहिए।
आधी अधूरी जानकारी थोड़ी सी और चाहिए। हाँ, टेंथ की आते तो यहाँ का कुछ नहीं पढ़ा।
टेंथ की याद।
<laughs> बताओ नोटों की छपाई RBI कैसे करती है? सुनो, पहले सिस्टम चलता था आनुपातिक, प्रोपोर्शनल सिस्टम, 1956 तक चला। आजादी से लेकर 1956 तक चला आनुपातिक। आनुपातिक मतलब जितना गोल्ड है उस अनुपात पे नोट छाप सकते हो, इसे बोलते हैं आनुपातिक सिस्टम। समझ में आ गया? जितना गोल्ड है उस अनुपात में 500 करोड़ का गोल्ड नोट छाप लो, 500 करोड़ के, 600 करोड़ का गोल्ड 600 करोड़ के नोट छाप लो। तो पहले जितना गोल्ड होता था केवल उतने नोट छाप सकते। अब ये सिस्टम नहीं चलता। 1956 से मिनिमम रिजर्व, न्यूनतम आरक्षित प्रणाली सिस्टम चलता है। न्यूनतम मिनिमम रिजर्व सिस्टम, इसका मतलब है अगर RBI के पास 200 करोड़ का सोना और विदेशी मुद्राएं हैं तो अनलिमिटेड नोट छाप सकता है। पहले आनुपातिक सिस्टम था, जितना गोल्ड होगा उसी अनुपात में छाप सकता था। अब मिनिमम रिजर्व सिस्टम है। मिनिमम रिजर्व सिस्टम का मतलब 200 करोड़ हो, अब चाहे तुम 2000 करोड़ के नोट छाप लो। तो 1956 के पहले कौन सा सिस्टम है? आनुपातिक। आनुपातिक समझ में आ गया, जिस अनुपात में सोना है उस अनुपात में तुम छाप दो। 1956 के बाद क्या हुआ? मिनिमम रिजर्व, मिनिमम कितना होना चाहिए? 200 करोड़। अगर 200 करोड़ से एक भी रुपए कम हुआ, 199 करोड़ भी हुआ तो एक रुपए भी नहीं छाप सकती। वैसे एक रुपए तो छापती नहीं, दो रुपए भी नहीं छाप सकती। अगर 199.9 करोड़ भी हो गए, क्यों मिनिमम रिजर्व कितना होना चाहिए? 200 करोड़। 200 करोड़ में सोना और गोल्ड दोनों होना चाहिए, 115 और 85 फिक्स है, 115 और 85 फिक्स है कि 85 करोड़ होना चाहिए गोल्ड और 115 करोड़ होना चाहिए विदेशी मुद्राएं। तो पहला का सिस्टम आज का सिस्टम समझ में आ गया। मिनिमम रिजर्व अगर नहीं हुआ, एक सौ निन्यानवे दशमलव नौ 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 करोड़ भी हुआ तो नहीं छाप सकता, उसको करना पड़ेगा 200 करोड़। तो RBI का अगला काम क्या है? नोट छापना।
दो सौ करोड़ का क्या कितने की?
चाहे जितने सबको दे दो 200 200 करोड़ तो भी दे सकते हो, लेकिन जितने नोट छापती जाएगी नोट की वैल्यू उतनी कम होती जाएगी। और दुनिया में कोई भी ऐसे देश के साथ व्यापार करना पसंद नहीं करेगा जो नोट छापता।
क्यों? क्योंकि हम कई देशों के साथ नोटों में भी व्यापार करते हैं। जैसे रूस है, रूस को पता है, जैसे हम पहले गरीब थे, हमारे पास डॉलर नहीं थे, तो रूस हमसे भारतीय मुद्रा में कर लेता था। वो कहता ठीक है भारतीय मुद्रा में व्यापार कर लो, हमसे सामान खरीद लो, बदले में हमें रुपए दे दो, हम तुमसे जो भी खरीदेंगे उसके बदले हम तुम्हारा ही रुपए तुम्हें लौटा देंगे। ऐसा वो कर लेता था। लेकिन अगर रूस को पता चल जाए तो छाप छाप के नोट दे देता है, तो क्यों व्यापार करेगा। उन्होंने कहा रूस दो मिसाल दे दो, कितने रुपए, पचास हजार करोड़, कोई दिक्कत नहीं, कल तक मिल जाएंगे। RBI को दे दिए, छापो रात भर, और वो रुपए लेके दे दो। तो कोई भी देश, क्योंकि उसकी क्या वैल्यू है, आप जब चाहे छाप रहे हो, इसलिए नोट कोई नहीं छापता। जो भी चीज ज्यादा हो जाती है उसकी वैल्यू, जिसकी सप्लाई ज्यादा है आपूर्ति उसकी, इसलिए रुपए की वैल्यू जैसी कम होगी, डॉलर डॉलर जैसी बढ़ेगा तो हमारे लिए हर चीज महंगी, हमारे लिए पेट्रोल महंगा, डीजल के हर चीज किसमें खरीदना, डॉलर। ये दिक्कत है ना। पता चला हम लोग बहुत मेहनत से कमा रहे, कभी विदेशी नहीं घूमने जा सकते, कि विदेश का में घूमेंगे डॉलर में। फिर आदमी विदेश घूमने जा रहा बोरी भर के, इतना पैसा ले जा रहा तब जाके डॉलर मिलेंगे। तो नोटों की छपाई समझ में आ गया, क्या सिस्टम चलता है, इसमें कोई दिक्कत है? तो पहला सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है, दूसरा इंपॉर्टेंट काम, अगला विकासात्मक भूमिका। इसका मतलब है विकास के लिए जो भी जरूरी है। अगर लगता है किसानी पिछड़ रही है तो उसके लिए काम देखेगा, कुछ ना कुछ सिस्टम करेगा। उसे लगता है ग्रामीण विकास नहीं हो रहा तो उसके लिए देखेगा। उसे लग रहा है उद्योगों का विकास नहीं हो रहा उसके लिए देखेगा। तो जिस क्षेत्र का विकास रुक जाएगा उसके लिए RBI काम करेगा, पॉलिसी बनाएगा, आइडियाज बनाएगा। ये है उसका डेवलपमेंटल रोल, विकासात्मक भूमिका। अगला भारत सरकार का बैंकर तथा ऋण प्रबंधन। तो अगर भारत सरकार को दुनिया में वर्ल्ड बैंक से उधार लेना है तो कौन बातचीत करेगा? RBI. एशियाई विकास बैंक से लेन लेना तो बातचीत कौन करेगा? तो ऋण प्रबंधक, भारत के ऋण का प्रबंधन कौन करता है? और सरकार का बैंकर। अगर सरकार को पैसा चाहिए तो OMO, याद आ रहा, खुला बाजार प्रचलन, सरकारी बॉन्ड खरीद बेच के पैसा जुटा लाती है, तो सरकार का बैंकर भी है और सरकार का ऋण प्रबंधक भी है। अगला बैंकों का बैंकर, रेपो याद है? बैंक कभी भी RBI से कुछ गारंटी रख के कुछ समय के लिए लोन ले आते उसे बोलते हैं रेपो, और डिस्काउंट लगा के लोन ले आते उसे बोलते हैं बैंक रेट। दो चीजें थी ना, एक रेपो था एक बैंक रेट था। तो ये बैंकों को भी लोन दे सकती है बैंक, ठीक है। इसके बाद भुगतान प्रणाली का नियमन, जितने भी भुगतान प्रणाली चल रहे हैं, जैसे फोन पे, चाहे बैंकिंग सिस्टम मान लो, चाहे डिजिटल पेमेंट मान लो, चाहे आरटीजीएस मान लो, चाहे एनईएफटी मान लो, जो भी पेमेंट का सिस्टम हो, चाहे वो एटीएम हो, चेक हो, डिमांड ड्राफ्ट हो, एनईएफटी हो, ऑनलाइन बैंकिंग हो, सब पर कौन रेगुलेट करेगा? RBI. RBI बताएगा।
RBI सरकार को पैसे देती है खुला बाजार प्रचलन में तो भी करती होगी।
सरकार करेगी ना, बोलेगी ना लाओ, और क्या, जिन लोगों से उधार लिए वो नहीं मांगेंगे, देना ही पड़ेगा।
हाँ सरकार
चलो, तो ये अन्य कार्य से पहले कुछ कार्य, तो पहला कार्य समझ में आ गया, देश में इकोनॉमिक ग्रोथ को बनाए रखते हुए महँगाई को कंट्रोल करना पहला काम, सबसे इंपॉर्टेंट। मैंने उसी ऑर्डर पे लिखा जो RBI ने अपनी वेबसाइट पे लिखा, वही ऑर्डर पे लिख दिया जो उन्होंने अपनी वेबसाइट पे लिखा है। अगला, बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल करना। अगला, फेरा खत्म हो गया, अब आ गया है नोटों की छपाई। एक रुपए के नोट को छोड़कर बाकी नोट किस सिस्टम से?
न्यूनतम आरक्षण प्रणाली।
न्यूनतम कितना नोट छाप सकती है?
कितनी भी।
अनलिमिटेड। विकासात्मक भूमिका, जिस क्षेत्र में विकास नहीं होगा उसके लिए काम करेंगे। भारत सरकार का बैंकर भी है और भारत सरकार का ऋण प्रबंधक भी है। बैंकों का यारों का यार, बैंकों का बैंकर। अगला कौन सा है? भुगतान प्रणाली का नियमन। तो जो भी पेमेंट सिस्टम है ना, उन सबका नियमन और निरीक्षण करता है। अब अन्य कार्य, अन्य कार्य जैसे साख उपलब्धता को, ये इस चीज को सुनिश्चित बनाए रखता है कि मार्केट में पर्याप्त क्रेडिट जाता रहे, क्योंकि अगर क्रेडिट या लोन, साख मतलब लोन, अगर लोन नहीं मिलेगा तो डेवलपमेंट रुक जाता है। इसलिए ये RBI की जिम्मेदारी है कि लोगों को पर्याप्त साख मिलता रहे। इसलिए अगर बैंकों को पैसा नहीं मिलता है तो ये बैंकों को पैसा दिलवाता है, जिसे बोलते हैं पूंजीकरण, बैंकों का पूंजीकरण, बैंकों का घाटा वाटा कर देता है। जैसे बैंकों का हो गया पांच हजार करोड़ का घाटा, तो सरकार स्कीम स्कीम लाता है, बोलते हैं ऐसे करते हो पांच हजार करोड़ का घाटा बदले तुम तीन हजार करोड़ ले लो, जैसे बोलते हैं बैंकों का पुनर्पूंजीकरण, रिकैपिटलाइजेशन। तो ये इसलिए पुनर्पूंजीकरण कर दिया जैसे बैंकों में पैसा आ जाए। जैसे मान लो किसी बैंक का पांच हजार करोड़ डूब गया तो वो आगे लोन कैसे दे पाएगा, तो वो कर देते बैंकों का पुनर्पूंजीकरण, पुनः पूंजी दे देते, जिससे क्या बनी रहे, साख। साख मतलब क्रेडिट। अपन भी कहते हैं ना समाज में अपनी क्रेडिट बनी चाहिए, साख होनी चाहिए, तो क्रेडिट का मतलब होता है लोन से। अगला, वित्तीय आधारभूत संरचना के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर चाहिए। जैसे डिजिटल पेमेंट के लिए कोई ना कोई सॉफ्टवेयर होगा ना, भीम ऐप वगैरह पोर्टल बनता होगा, ये बनाएगा। इंटरनेट की सिक्योरिटी वगैरह ये देखेगा। तो जो भी तुम्हें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए फाइनेंस के लिए, चाहे इंटरनेट वाला हो चाहे ऑफलाइन हो, सब कौन देखेगा? RBI. इसके अलावा वित्तीय साक्षरता, लोगों में वित्तीय साक्षरता भी तो बढ़ाना पड़ेगा, लोगों को समझाना पड़ेगा कि कैसे डिजिटल बैंकिंग करना है, ऑनलाइन बैंकिंग कैसे करना है, एटीएम कैसे चलाना है, क्या क्या नहीं करना है। जैसे ऐड आता ना, अगर आपसे कोई बैंक के नाम पर पासवर्ड या अन्य गोपनीय जानकारी मांगे, तो ये ऐड दिखाना भी वित्तीय साक्षरता है। कि जैसे तुमने ऐड देखा तुम्हें समझ में आ गया, तो तुम क्या हो गए, वित्तीय साक्षर ही तो हो गए।
तो इस तरह के जो एड चलाना होता है ना, ये भी वित्तीय साक्षरता कहलाता है। तो ये हो गए RBI. और अगला, मुद्रा, साख, बैंकिंग, वित्त, कृषि आदि से संबंधित आंकड़े जुटाना। तो देश में इन क्षेत्रों से जुड़े आंकड़े, जैसे खेती के आंकड़े RBI जुटाती है, उद्योगों से जुड़े RBI, मुद्रा से जुड़े, क्रेडिट से कितना लोन बांटा गया, तो इन सबसे जुटे आंकड़े, इनसे रिलेटेड आंकड़े जुटाती है, जिससे देश की सही तस्वीर पता चल सके, ये पता चल सके। जैसे कोरोना है, कोविड के टाइम पर कितना असर देश में पड़ा होगा, RBI को पता है कि उसने पूरे आंकड़े जुटा लिए। आंकड़ों से ही तो पता चलता है ना कि कितना असर पड़ रहा है। जैसे इंडस्ट्री में पिछले साल कितना प्रोडक्शन हो रहा था, आज कितना हुआ, तो पता चल जाएगा ना कोविड का असर क्या हुआ। तो इसका काम है आंकड़े जुटाना, जिससे आगे की योजनाएं बन सके। तो ये है RBI के पूरे कार्य। सबसे इंपॉर्टेंट काम है मौद्रिक नीति। दूसरा सिस्टम है वित्तीय प्रणाली पर नियमन, फिर विदेशी मुद्रा का मैनेजमेंट, फिर नोटों का, फिर सरकार का बैंकर, बैंकों का विकास को सुनिश्चित करना, है ना। इसके बाद हाँ जो भी हाँ भुगतान भुगतान इसका अन्य कार्य क्या है, देश में क्रेडिट की कमी ना रहे, इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल कराना, इसके बाद वित्तीय साक्षरता देना और आंकड़े जुटाना, ये अन्य कार्य है। तो RBI के कार्य आपसे एग्जाम में आएगा, RBI के प्रमुख कार्य लिखिए, पचास शब्द में भी आ सकता है, दो सौ में भी लग सकता है, इतने सारे कार्य हो जाएंगे, तो कोई दिक्कत है तो RBI वाला चैप्टर कंप्लीट, ठीक है। अब कल देखते हैं क्लास होगी कि नहीं। अब एक ही चैप्टर बचा बैंकिंग सेक्टर से, व्यापारिक बैंकों के कार्य। तो बैंकिंग वाला चैप्टर कंप्लीट, इसमें वित्तीय समावेशन था, मौद्रिक नीति था, RBI था और व्यापारिक बैंक था। तो अब बचा है केवल कमर्शियल बैंक। बैंकिंग वाला सिस्टम कंप्लीट, मेंस वाला, प्री वाला नहीं, मेंस वाला कंप्लीट हो जाएगा।